इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Gloristat Trio Capsule दवाओं का मिश्रण है जिसका इस्तेमाल दिल के दौरे को रोकने के लिए किया जाता है। इसमें रोसुवास्टेटिन होता है जो खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल की मात्रा को कम करके और आपके रक्त में अच्छे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एचडीएल की मात्रा को बढ़ाकर काम करता है। कोलेस्ट्रॉल का उच्च स्तर आपकी रक्त वाहिकाओं को संकीर्ण यानी कि एथेरोस्क्लेरोसिस कर सकता है। कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होने से हृदय रोगों की संभावना कम हो जाती है और आपको लंबे समय तक स्वस्थ रहने में मदद मिलती है। इसके अलावा इसमें दो ब्लड थिनर एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल भी होते हैं, जो एक साथ रक्त के थक्कों को बनने से रोकते हैं और मौजूदा लोगों को आकार में बड़े होने से भी रोकते हैं। इस दवा की प्रभावशीलता को अधिकतम करने के लिए इसे नियमित रूप से लें और उचित जीवनशैली में बदलाव करें, यानी कि जैसे स्वस्थ भोजन करना और सक्रिय रहना। अच्छा महसूस होने पर भी इसे लेते रहें। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। Gloristat Trio Capsule को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Gloristat Trio Capsule तीन दवाओं का एक मिश्रण है, एस्पिरिन, रोसुवास्टेटिन और क्लोपिडोग्रेल, जो दिल के दौरे से बचाता है। एस्पिरिन और क्लोपिडोग्रेल एंटीप्लेटलेट दवाएं हैं। वे प्लेटलेट्स को आपस में चिपके रहने से रोकते हैं और हानिकारक रक्त के थक्कों के निर्माण को कम करते हैं। रोसुवास्टेटिन एक लिपिड कम करने वाली दवा है जो खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल का उत्पादन करने की शरीर की क्षमता को अवरुद्ध करती है और अच्छे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एचडीएल के स्तर में सुधार करती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।